हेलो दोस्तों नमस्देव चली जानते हैं गार्डन के सबसी फूपसूरत और कम केर वाले प्लांट के बारे में यह चांदनी का प्लांट जो कि लाखो की शंख्या में फूल देने वाले एक प्लांट है यह गार्डन में सालों तक रहने वाले एक प्लांट है साथ ही इसमें कोई भी एक कीड़ा नहीं लगता बहुत कम केर की जरुरत होती है इसमें ये एक हाड़ी प्लांट है इसकी कटिंग मांसून के समय में आसानी से और कम केर में ही लग जाती है चान्नी कूगूल चान्नी प्लावर चैनिज टाइगर्स के भी नाम से भी बूला जाता है चान्नी का प्लांट पूरे साल फूल देने वाला एक पूदा है बस इसमें नॉवम्बर और दिसम्बर के समय में पूल थोड़ा सठ छोटे-छोटे से होने लगते है क्योंकि ये प्लाट उसके में ड्वर्मेंसी में चला जाता है क्योंकि ये असमर लविंग प्लाट है तो ये मार्स से लेकर के नमबर तक फूल देता ही रहता है और इसमें जो फूल आते हैं वो गुच्छों में आते हैं सबसची बात यह है कि पौधा कटिंग से असानी से तयार हो जाता है इस प्लांट को मैंने कटिंग से तयार किया है अभी सितंबर का महीना चल रहा है इसको मैंने जुलाई के फरस्ट विक में लगाया था और आप देख सकते हैं कि इसमें दो से साथ में कुछ कलीया भी बन रहा है अभी बहुत चुति सिकलियं हैं जहीक है काफी चोटी है और इस बैन्ट पर जफोल आते वरेटे थिंग को सब्सक्राइब करूंझ में कर सकते हैं और सेकंड पूनिंग नहीं से पहले को सबीअर गोगा है, तो फिर आपको इसकी खात पानी का विसेज द्यान पड़ेगा इसके इसमें क्या होगी 15 से एक महीनी के अंतराल में आपको इभी फर्टिलाइजर देते रहें इससे प्लांट हरा भरा रहेगा पतियां चमकदार होंगी और फूल भी आएंगी और फूलों की जो संख्या होग जो की फल और फूल बनाने में मदद करता है इससे आपके प्लांट नो जो कि हरा भरा और साथ में घहना भी हो जाएगा इस पौधी में वैसे तो कोई केड़ा जल्दी नहीं लगता है पर एक ग्रीन कलर का क्योड़ा होता है जिसको केटर बिलर बोलते हैं जो कि इसकी पत्तियों को खाता है तो यदि आपके प्लांट पर वो दिखाए पड़े तो आप उसको निकालकर गाडन से की दूर फेक द इस वीडियो में बस इतना है यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करें सेर करें सब्सक्राइब करें आपके एक लाइक से हम मोटिवेट होते हैं और भी वैसे वीडियो लाने के लिए तो गाइस थैंक्स फॉर वाचिंग मिलते हैं किसी न्यू अपडेट किसा सीफ दर्थ और सीफ दनेचर